तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से हमारे YouTube channel J S I Q education पे। अभी आप ये देख रहे होंगे सामने की स्क्रीन पे ये क्या चीज़ दिख रहा है, तो ये है हमारी प्यारी धरती माँ या फिर इसको पृथ्वी, ठीक है, ये अर्थ है, ठीक है, और अगल बगल ये पूरा स्पेस दिख रहा है, ठीक है। तो कहते हैं ना कि दुनिया मुट्ठी में कर लेना, ठीक है, फिलहाल मैं अपनी उंगली पे नचा रहा हूँ, हाँ हाँ हाँ, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। आ, ये है हमारा प्यारा भारत। और आप लोगों को मैं एक ऐसी जगह पे लेकर के चल रहा हूँ, क्या आप लोगों ने सबसे बड़ा समुद्री केकड़ा देखा है? नहीं देखा है ना? तो मैं आपको लेकर के चल रहा हूँ। और पता है आपको जाने से वहाँ पे जाने के लिए क्या करना पड़ेगा? ये है इंडिया, तो हम लोगों को जाना पड़ेगा canada में, ठीक है। तो हम यहाँ पे कुछ सर्च करते हैं, आप लोग भी गूगल अर्थ को डाउनलोड कर सकते हैं, प्ले स्टोर से डाउनलोड करके आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल मैं लेके चल रहा हूँ आपको the world largest giant lobster. Lobster का मतलब होता है वो जो समुद्री केकड़ा या समुद्री झींगा होता है, ठीक है। और मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, चलिए ऐसा भी कुछ है क्या इस दुनिया में? जी बिल्कुल है, मैं canada लेकर के चल रहा हूँ। तो यहाँ पे हम सर्च करेंगे the world, W O R L D, world largest, ठीक है, लार्जेस्ट यहाँ पे lobster, ठीक है, lobster. अब इसको सर्च करेंगे हम, ठीक है। चलिए ये फोटो भी आ गया और सीधे हम लोग पहुंच गए canada, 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 canada. ये देखिए यहाँ पे आ गया, ये जो जगह है, ठीक है, इसको यहाँ से कट कर देते हैं। और ये है जायंट lobster, देखिए ये दिख रहा है ना झींगा की तरह, झींगा की तरह दिख रहा है। अब हम इसके पास चलेंगे, देखिए ये सारी इसी दुनिया में है। ये बगल में देखिए इतना सैटेलाइट का जो वो टेलीस्कोप है इतना स्ट्रॉन्ग है कि यहाँ पे घर देख सकते हैं। और ये जो जायंट lobster है, देखो देखो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये क्या है, ये बना हुआ है ना एकदम समुद्री केकड़ा बोल सकते हो आप, या फिर इसको झींगा बोल सकते हो, ठीक है। इसको और नज़दीक से थोड़ा देखते हैं, दिख रहा है ये दोनों उसका क्या है, सूंड, सूंड टाइप का होता है ना जैसे वो काटता है, ठीक है। और इसके अगल बगल में अब इसके बारे में थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। ये जो है दुनिया का सबसे बड़ा जायंट lobster है, ठीक है। और ये स्टील का स्टैचू बनाया गया है, स्टैचू बनाया गया, इसको बनाने वाले जो हैं, और ये जो है ना ये न्यू ब्रंसविक canada में है, ये जगह का नाम है canada में न्यू ब्रंसविक है। और इसको बनाया है कौन, एक तो कैनेडियन आर्टिस्ट है जिनका नाम है विंस्टन ब्रनन, विंस्टन ब्रनन है। और ये जो बना था ना 1990 में बना था, 1990 में बना था। और इसकी जो हाइट है वो 11 मीटर लंबा है, यानी कि अगर ऐसे देखा जाए ये 11 मीटर, 11 मीटर ये लंबा है। और इसकी ऊंचाई की अगर बारे में बात किया जाए तो ये जो 5 मीटर ऊंचा है, 5 मीटर टॉल है, लंबा है, ठीक है। और वेट की बात की जाए तो एक वेट जो है इसका 90 टन है, ठीक है, 90 टन यानी कि एक टन बराबर कितना, 10 क्विंटल, ठीक है, एक टन बराबर 10 क्विंटल, तो 90 टन बराबर आप लोग कैलकुलेट कर लीजिए, ओके।
और पता है इसको बनाने में कितना रुपये लगे थे? तो रुपये नहीं लगे थे, क्या लगे थे? डॉलर लगे थे। और डॉलर कितना लगा था? तो एक लाख सत्तर हज़ार डॉलर, ठीक है, एक लाख सत्तर हज़ार डॉलर इसमें ये लगा हुआ है, ठीक है। और ये 1990 में बना था। तो ये canada में है, एक टूरिस्ट प्लेस है। पर साल मतलब पर ईयर यहाँ पे पाँच लाख से ज़्यादा जो टूरिस्ट हैं यहाँ पे ये घूमने के लिए आते हैं। तो है ना एक इकोनॉमी का अच्छा सा, अच्छा खासा साधन है। तो फिर आ, ये यहाँ पे ये ये कौन से जगह पे है? तो ये canada में है, ठीक है। और फिर मैं और भी आप लोगों को इंटरेस्टिंग चीज़ें इस इस चैनल पे बताऊंगा। आप लोग इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe कीजिए, और जो पुराने हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद, नए करेंगे उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद। और कमेंट में बताइए कि और कहाँ आप लोगों को घूमना है। मैं विदेश विदेश की सैर घर बैठे बैठे अपनी उंगलियों के माध्यम से कराऊंगा, ओके। चलिए, ये है क्या? ये है giant world largest giant lobster. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।